Hi everyone, welcome to channel knowledge. क्या आप जानते हैं कि जैसे जैसे हम समय के साथ इवॉल्व हो रहे हैं वैसे वैसे इंसान के जबड़े की साइज़ कम होती जा रही है? और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि अक्ल दांत सबसे आखिर में इरप्ट होते हैं, तो तब तक जबड़े में बहुत कम जगह बची होती है, जिसके कारण अक्ल दांत से जुड़ी समस्या भी ज़्यादा हो रही है। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसे कौन से सिचुएशंस है जिसमें अक्ल दांत निकालना पड़ सकता है। आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगी कि हम ऐसे ही डेंटल वीडियोस के ऊपर सीरीज़ बनाने वाले हैं, तो आप ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला कारण है pericoronitis. बट pericoronitis है क्या? तो सिंपल वे से बताऊं तो इसमें अक्ल दांत के आजू बाजू वाले मसूड़ों में सूजन हो जाती है। ये कंडीशन ज़्यादातर नीचे के अक्ल दांत में दिखती है, जहां अक्ल दांत पूरे तरह से इरप्ट नहीं हुए हैं। pericoronitis में अक्ल दांत के साइड में जो मसूड़े हैं उसका साइज बढ़ जाता है, जो एक पॉकेट जैसे बन जाता है। इसमें ज़्यादातर खाना फंसने का चांसेस होता है, इसीलिए वहाँ पर cavity-causing bacteria भी ग्रो होते हैं। ऐसे सिचुएशन में आपको dentist flap surgery recommend कर सकता है, बट अगर ये सूजन बार बार होती रही तो इस अक्ल दांत को निकाल देना बेटर है। फिर है dental caries. जनरली दांतों में सड़न वहीं पर ज़्यादा होती है जहां पर खाना ज़्यादा फंसता है, और अक्ल दांत सबसे आखिर में होने के वजह से वो एरिया तक पहुंचकर क्लीन करना डिफिकल्ट होता है। और स्पेशली अगर अक्ल दांत आधा ही निकला हुआ है तो वहाँ पर सड़न और इन्फेक्शन लगने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। उस समय आपको दर्द और अक्ल दांत के आजू बाजू वाले एरिया में सूजन दिख सकती है, मसूड़े लाल होते हैं और वहाँ से खून आते दिख सकता है, मुंह खोलने में दिक्कत हो सकती है। ऐसे हालत में dentist आपको अक्ल दांत निकालने की सलाह दे सकता है। अगला रीज़न है जब अक्ल दांत बाजू वाले दांत को तकलीफ पहुंचा रहा है। जैसे कि मैंने पहले एक्सप्लेन किया, जबड़े में जगह कम होने की वजह से अक्ल दांत टेढ़ा आ सकता है और बहुत बार वो बाजू वाले सेकेंड मोलर के ऊपर झुक जाता है। ये दबाव से सेकेंड मोलर का रिजॉर्प्शन और उस दांत में सड़न लगने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और सेकेंड मोलर हमें खाना चबाने में हेल्प करता है, तो वो third molar से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ऐसे हालत में अक्ल दांत निकाल लेना सही ऑप्शन रहेगा। फिर है dental cyst. Dental cyst एक पानी से भरी हुई थैली जैसा है। जब अक्ल दांत हड्डी में ही रह जाता है और ऊपर मुंह में इरप्ट ही नहीं होता, तब यह सिस्ट होने की संभावना है। यह सिस्ट आगे बढ़कर हड्डी, बाजू वाले दांत और मसूड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है। ये सिचुएशन में सिस्ट को सर्जरी करके अक्ल दांत के साथ निकाला जाता है। नेक्स्ट है dental tumor. कभी-कभी इम्पैक्टेड अक्ल दांत के साथ dental tumor भी हो सकता है। ये ट्यूमर जब तक बड़ा नहीं होता तब तक पेशेंट को कोई तकलीफ नहीं होती। इस ट्यूमर को एक्सरे में पहचाना जा सकता है। अगर dental tumor है अक्ल दांत के साथ तो उसे भी साथ में निकाला जाता है। फिर है साइनस इन्फेक्शन।
ऊपर के जबड़े में जो अक्कल दांत होते हैं वो चीक बोन्स के नीचे होने वाले साइनस के बहुत करीब होते हैं। जब वो अक्कल दांत बढ़ने लगता है तब उसके रूट्स यानी जड़ें उस साइनस एरिया में दबाव डाल सकते हैं, जिससे कुछ लोगों को साइनस हेडेक और साइनस इन्फेक्शन भी हो सकता है। ऐसे सिचुएशन में भी अक्कल दांत निकाला जाता है। फिर है orthognathic surgery. अगर आपका जबड़ा नॉर्मल साइज से छोटा या बड़ा है तो कभी-कभी आपका ऑर्थोडोंटिस्ट उसे ठीक करने के लिए सर्जरी रेकमेंड कर सकता है। तब सर्जरी के टाइम बहुत बार अक्कल दांत निकालना पड़ सकता है। यदि नीचे के जबड़े में अक्कल दांत ना हो या पहले निकाला हो तो ऊपर के साइड का अक्कल दांत अनअपोज्ड यानी निर्विरोध होता है। ऐसे टाइम पे वो अक्कल दांत नीचे आके मसूड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है, इसीलिए अक्कल दांत निकाला जाता है। इन्फेक्शन वाले केसेस में उसे ट्रीट तो किया जा सकता है, बट अक्कल दांत तभी निकाला जाता है जब बाकी सारे ट्रीटमेंट्स काम नहीं आए हो। आशा करती हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को अपने प्रियजनों के साथ शेयर ज़रूर करें।